हाय फ्रेंड्स, हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। मैं हूँ रूपाली और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पानी पीने के फ़ायदे। पानी पीने को, पानी को कब पीना चाहिए और कितना पीना चाहिए और साथ ही साथ पानी गर्म पीना चाहिए या ठंडा पीना चाहिए, ये आज हम देखने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट करें अपने, स्टार्ट करते हैं हम, स्टार्ट करती हूँ मैं अपने वीडियो को। वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि ये जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है और फ़ायदेमंद के साथ ही आप ये आपके घर आपके घर वालों के साथ, आपके घर में जो बूढ़े लोग रहते हैं वो उसके साथ ही आप खुद के लिए और बच्चों के लिए ये सब जो मैं टिप्स बताने वाली हूँ वो आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो पानी पीने के क्या फ़ायदे होते हैं? तो सबसे पहले हमको जब मॉर्निंग में जब उठते हैं तो उठने के बाद ब्रश करने के बाद ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं कि वो ठंडा पानी पीते हैं या कुछ तो लोग ऐसे होते हैं वो जो, जो पानी ही नहीं पीते, डायरेक्ट नाश्ता करके ऑफिस को चले जाते हैं। पर ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि सुबह उठते ही जब हम फ्रेश होते हैं उसके बाद थोड़ा सा थोड़ा सा पानी गर्म करके, और ज़्यादा नहीं थोड़ा सा ही करना है, थोड़ा सा पानी गर्म करके वो हमको पीना है। और वो पानी गर्म करके ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा ही गर्म करना है। और उसके बाद उसको एक साथ ही एक ग्लास में एक साथ ही नहीं पीना है, पीना है हमको, थोड़ी देर बैठ के वो घूंट घूंट हमको वो पीना है, एक साथ ही हमको उसको नहीं पीना है। और पानी पीने के और क्या फ़ायदे होते हैं कि अगर हम सुबह सुबह उठकर जो हम पानी पीते हैं वो गर्म ही हमको पीना है, मतलब कोमट पीना है थोड़ा सा। उसके बाद दिन भर दिन भर आपको हमको कितना पानी पीना है, दो लीटर या तीन लीटर। और जब गर्मी होती है, गर्मी में हम हमारा बहुत सारा डिहाइड्रेशन होता है, उस वक्त हमको तीन से चार लीटर पानी पीना है। और ज़्यादा पानी पीने से क्या होता है, हमारे जे हमारे जो चेहरा रहता है वो अच्छा रहता है, उसके साथ ही हमारे बाल अच्छे रहते हैं, उसके साथ ही हमारा जो हार्ट रहता है वो वो भी अच्छा रहता है। हार्ट के साथ हमारा जो पूरा शरीर है वो भी अच्छा रहता है। और वो हमारा जो हमारा स्टमक रहता है, स्टमक और स्टमक हमारा हार्ट और साथ ही साथ हमारा जो ये रहता है, मतलब अपनी हमारी जो त्वचा रहती है वो भी हमारी बहुत अच्छी रहती है। उस उसको चमक वो अलग अलग सी चमक रहती है हमारे चेहरे में। ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता हमको चेहरे के लिए, हमारे बालों के लिए भी ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं उनको पता ही नहीं रहता कि पानी पीने से क्या फ़ायदा होता है। उनको सिर्फ ऐसा लगता है कि पानी पीने से सिर्फ हमारा शरीर अच्छा रहेगा, पर ऐसा नहीं है। हमारे हम जितने अंदर से मजबूत होंगे ना उतने ही हम बाहर से चमकने लगते हैं। जितना अंदर से हम पानी ज़्यादा पिएंगे, हमारे हमारे शरीर को जितना हम अच्छा रखेंगे उतना ही हम बाहर से चमकेंगे। हमारे बाल, हमारा चेहरा उतना ही अच्छा रहेगा। पिंपल्स हमारी कम से कम आती रहेगी। जो रिंकल्स होते हैं शरीर चेहरे के वो भी हमारे कम हो जाएंगे ज़्यादा पानी पीने से और अलग सी चमक आ जाएंगी।
जो बड़े बड़े स्टार लोग होते हैं, उनका तो टाइमिंग रहता है कि कब पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए, वो सब सब जो उनका जो टाइमिंग रहता है पानी पीने का, वो सब वो डिसाइड करके रखते हैं। इसलिए वो इतने चमकते हैं और उनका सब कुछ करने का एक अलग ही ढंग होता है। पर जो हमारे, हम जैसे जैसे कॉमन लोग होते हैं, वो ऐसा नहीं करते। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। वो हमारे हमारे अच्छे के लिए है कि ज़्यादा पानी पीना चाहिए। तीन से चार लीटर पीना चाहिए और वो भी एक साथ नहीं पीना है हमको, घुट घुट करके पीना है और खड़े रहकर तो बिल्कुल भी पानी नहीं पीना है। खड़े रहकर हम पानी पिएँगे तो वो आ, क्या होता है कि वो डायरेक्ट नीचे चले जाता है। उन उसका जो ऑब्जर्व मतलब जो एब्जॉर्प्शन रहता है ना शरीर का, वो नहीं होता। अगर हम घुट घुट के पानी पीते हैं तो वो सारे शरीर को लगता है। और ज़्यादा पानी पीने से जो ज़्यादा शरीर वाले मतलब जिनके अंदर ज़्यादा फैट्स रहते हैं वो वो कम हो जाते हैं। हमारे जो डी डी-टॉक्सीकेशन करता है पानी और हमारी जी जो इम्यूनिटी बूस्टर रहता है ना, वो भी अच्छा होता है। और ऐसे बहुत सारे फ़ायदे हैं पानी के कि हम उसको मतलब ये भी नहीं कर सकते, इमेजिन भी नहीं कर सकते। हमारे जो शरीर की धमनियाँ रहती है, वो जो शिरा रहती है, वो भी हमारी पूरी जो उसके ब्लॉकेजेस है वो कम हो जाते हैं। हमारा ऐसे बहुत सारे लोग हैं ज़्यादा पानी नहीं पीते, उनका वो हार्ट का प्रॉब्लम रहता है उन्हें, पर ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर हमको हार्ट का प्रॉब्लम है तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए और हार्ट का प्रॉब्लम ना ना हो इसके लिए तो पीना ही चाहिए। सुबह उठकर थोड़ा सा कोमट पानी करके उसको पीना चाहिए, इससे हमारी हार्ट की प्रॉब्लम ही फिफ्टी परसेंट कम हो जाती है। बाकी का तो जो बाकी की टिप्स मैं आगे की वीडियो में बताने वाली हूँ, जब मैं अभी रोज़ वीडियो डालूँगी तो वो सब आपको मिलेंगे कि क्या करने से क्या होता है, क्या खाने के क्या फ़ायदे होते हैं, वो सब मैं आपको देने वाली हूँ। अगर आपको वीडियो मेरा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आपके जो दोस्त दोस्त लोग रहते हैं, आपके घर वाले, उनको सबको शेयर करें और उनको सबको बताएँ कि क्या मतलब है पानी पीने का और क्यों पानी पीना चाहिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, करना ना भूलें। ओके, तो थैंक यू.